हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक बड़ी खबर जो कि सभी जो सरकारी कर्मचारियों के लिए आ रहा है और जो सभी सरकारी कर्मचारियों को जानना ज़रूरी है। इसमें बात की जा रही है कि हर महीने के जो छः दिन जो है, छः दिनों की जो सैलरी होगी उसमें कटौती होगी। So there will be a salary cut every month for six days. तो हम बात करेंगे किन सरकारी कर्मचारियों के लिए ये एप्लीकेबल है, क्या ये ऑर्डर है, कब से इम्प्लीमेंट होने वाला है और किन स्पेसिफिक Government Employees के लिए जो है एप्लीकेबल होगा। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों देख सकते हैं ये पूरा का पूरा ऑर्डर है। Kerala government issues an order to deduct the salary of government employees for six days every month. Reason क्या है? कोविड नाइन्टीन के जो पेंडेमिक हो रखी है इस टाइम पे, और ये जो है नेक्स्ट फाइव मंथ तक चलता रहेगा। और इसमें उन लोगों को जो है रिलीफ दिया गया है जिनकी सैलरी जो है बीस हज़ार पर मंथ से लेस है, बट जिनकी बीस हज़ार पर मंथ से ज़्यादा है उनकी हर मंथ जो है छः दिन की salary cut होगी। और state government has decided to deduct the salary of six days every month in the salary of employees for a total of five month from April to August, which is now extended for another six months. लेकिन जिन लोगों की सैलरी जो है बीस हज़ार से कम है उनको रिलैक्स किया गया है। और इसके अलावा ये भी कहा गया है कि ये जो है salary cut, the state government announce that the month of salary cut will be given the employees in P F next year. तो वो आपको जो है जो भी salary cut होगा वो पी एफ में के रूप में मिल जाएगा नेक्स्ट ईयर में। और ये बेसिकली कोविड नाइन्टीन के पेंडेमिक जो हो रहा है उसके लिए, अ, फंड्स इकट्ठा करने की बात की जा रही है। दोस्तों ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट, अ, सभी Government Employees के लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.